नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Ajay sirji YouTube channel पर। दोस्तों, एक हमारे सब्सक्राइबर भाई ने प्रश्न किया था कि सर आप बताइए कि आप कैसे नौकरी पाए, अर्थात आपके नौकरी का सफ़र क्या रहा, क्या-क्या तैयारी आप किए और किस तरह से आप नौकरी प्राप्त किए। तो दोस्तों, आज मैं उसी के बारे में आप लोगों को बताऊंगा। वैसे इस ज़माने में को, कोई किसी को पूछता कहाँ है कि आप कैसे क्या किए क्या नहीं किए, लेकिन अगर किसी ने मुझसे पूछा है तो खुशी की बात है और मैं ज़रूर बताऊंगा कि मैं कैसे यहाँ तक पहुँचा, अर्थात नौकरी मुझे किस तरीके से मिली। तो दोस्तों, आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि सन 2004 में मेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ था। ग्रेजुएशन का विषय था हिंदी, प्राचीन इतिहास और समाजशास्त्र। तो दोस्तों, जैसे ही ग्रेजुएशन में मेरा तीसरा वर्ष चल रहा था, अर्थात थर्ड ईयर चल रहा था, बीए थर्ड ईयर चल रहा था, तो उसी समय हमारे ग्राम सभा में शिक्षा मित्र की वैकेंसी आ गई थी। इसके पूर्व भी वैकेंसी आई थी, लेकिन पहली शिक्षा मित्र की भर्ती महिला के लिए आरक्षित होती थी, तो वहाँ एक महिला एक का चयन हो गया था, एक लड़की का चयन हो गया था। तो दोस्तों, दोबारा जब भर्ती आई तब मैंने अप्लाई किया। तो कुछ लोग फॉर्म भरते समय कह रहे थे कि आप बीए करेंगे कि शिक्षा मित्र बनेंगे, क्योंकि मेरा वही थर्ड ईयर चल रहा था। तो मैंने कहा कि मैं शिक्षा मित्र बनूंगा। अब मैं शिक्षा मित्र बनने के लिए क्यों तैयार हुआ, ये सब चीज़ें मैं बाद में बताऊंगा। अगर आप जानना चाहेंगे तो बाद के वीडियो में मैं कभी लेकर के आऊँगा। तो दोस्तों, मैंने फॉर्म अप्लाई कर दिया, लेकिन चौदह महीने ट्रेनिंग हमारी लगी नहीं। कारण क्या था कि खंड शिक्षा अधिकारी यहाँ तो चयन की जो कार्रवाई है वह ज़िले तक नहीं भेजे। ज़िले तक भेजे होते तो वहाँ से ट्रेनिंग के लिए आदेश आ गया होता, डायरेक्ट पे चला जाता, आदेश आ जाता। लेकिन वो पैसे की डिमांड करना चाह रहे थे और पैसा हमारे पास था नहीं, तो हमने कुछ पैसा दिया नहीं। वो चौदह महीने ट्रेनिंग के लिए अंतिम में अंततोगत्वा उनको भेजना पड़ा। तो ट्रेनिंग हुई और अप्रैल 2005 में मेरा शिक्षा मित्र में हो गया था। उस समय शिक्षा मित्र को बाईस सौ पचास रुपये, बाईस सौ पचास रुपये मिलता था दस महीने के लिए। कुछ लोगों ने कहा कि दस महीने के बाद कान पकड़ के बाहर कर दिए जाएंगे। तो मुझे लगा कि चलिए कोई बात नहीं, अगर बाईस सौ पचास मिलेगा दस महीने में बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये होगा। उस समय यह बाईस हज़ार पाँच सौ दस महीने का मुझे यह रकम मेरे लिए बड़ी थी।
उस परिस्थितियाँ ऐसी थी कि मेरे लिए वह रकम बहुत बड़ी थी। मैंने कहा चलिए अगर दस महीने के लिए अगर रखा रखा जाएगा तब भी हमको इतना रुपया मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो चौदह महीना ट्रेनिंग लेट होने के बाद मेरा आराम से क्या हो गया, बीए फाइनल हो गया। और उसके बाद बीए फाइनल हो गया, फिर हमने हमारा ट्रेनिंग भी आ गया, हम जा कर के शिक्षा मित्र की ट्रेनिंग किए। दोस्तों उसी समय एक वैकेंसी बीटीसी का फार्म निकला था, 2004 बीटीसी का फार्म निकला था, हमारा बीए फाइनल हो गया था। तो उस समय एक विद्यार्थी पुस्तक केंद्र हमारे हमारे यहाँ हुआ हुआ करता था। तो विद्यार्थी पुस्तक के जो संचालक थे, मतलब जो उसके पुस्तक केंद्र के जो, तो वो दोस्तों उनका नाम था विष्णु कुमार श्रीवास्तव। तो वो ज़्यादा जानकार थे और पढ़े लिखे, पूरा पूरी डिग्री उनके पास कंप्लीट थी, तो उनको सब तरह का जानकारी था। तो वो हम लोगों से कहे कि आप लोग बीटीसी का फार्म डाल दीजिए। तो हम लोगों को पूरा जानकारी नहीं थी कि बीटीसी करने के बाद क्या होता है क्या नहीं होता है। तो वो बीटीसी 2004 परीक्षा पे हुई थी, हम लोगों ने फार्म उसमें अप्लाई कर दिया। अब उसका परीक्षा हुआ नहीं, अब वो पेंडिंग में वैसे पड़ा रहा, उसको हम लोग भूल गए। शिक्षा मित्र में चयन हो गया और आगे जा कर के हम पढ़ाते रहे शिक्षा मित्र में। दोस्तों फिर समय समय पे धरना प्रदर्शन में हम लोग लखनऊ भी जाते थे। वहाँ धरना प्रदर्शन में इस तरह का न्यू निकलता था कि बस अब शिक्षा मित्रों की मांगे जल्द से जल्द मांग ली जाए, मान ली जाएंगी और इनको परमानेंट कर दिया जाएगा। इस तरह का दिलासा हम लोगों को मिलता रहा। और फिर हम लोगों का 2250 से 3000 रुपया तनख्वाह हो गया था और 3000 के बाद से फिर 3500 रुपया हो गया था। उस बीच हमने क्या किया था, बीएड के लिए फार्म भी अप्लाई किया था। तो बीएड के में उस समय एंट्रेंस एग्ज़ाम होता था और अभी भी हो रहा, लेकिन उस समय बीएड में एंट्रेंस एग्ज़ाम होता था और सरकारी कॉलेज की फ़ीस तो तीन हज़ार के लगभग थी, लेकिन प्राइवेट कॉलेज की फीसें महंगी थी। उस समय लगभग चालीस हज़ार करीब लग जाता था, पच्चीस हज़ार से ऊपर है मतलब लग जाता था, याद नहीं आ रहा पूरा। तो प्राइवेट में निकलता था, तो शिक्षा मित्र की नौकरी कर रहे थे, इसलिए बीएड कर बीएड नहीं कर पाए। प्राइवेट में निकल जाता था लेकिन बीएड कर भी नहीं पाए, नहीं तो कहीं ना कहीं से पैसे का इंतजाम तो हो ही जाता। लेकिन शिक्षा मित्र की नौकरी को बचाने के लिए, क्योंकि शिक्षा मित्र पढ़ नहीं सकते थे, ऐसा रूल था। तो यह प्रक्रिया 2005 में नियुक्ति हुई और 2009 तक हमने एकदम देखा।
कि कहीं कुछ होने वाला नहीं है। और बहुत से हमारे ही ऐसे मित्र थे कि जो कि टीचर हो गए थे या किसी अन्य विभाग में सेलेक्ट हो गए थे, या कुछ कुछ लोग बहुत अच्छा कोर्स कर रहे थे जिनका, जिनकी मतलब लाइफ आगे जा कर के और अच्छी हो सकती थी, जो बीटेक कर रहे थे या कुछ करके या तैयारी कर रहे थे। तो हमको लगा कि अब हमारा ये भविष्य शिक्षा मित्र से बनेगा नहीं। तो उसी समय एक अच्छी चीज़ हो गई कि तैयारी तो हम बीएड की करते थे और हमेशा फार्म डालते थे तो प्राइवेट नहीं निकलता था। लेकिन 2008 वाला जो बीएड था, 2008-9 वाले में, उसमें मेरा बहुत बढ़िया रैंक आ गया था। पाँच लाख सवा पाँच लाख लड़के अप्लाई किए थे, उसमें मेरा कैटेगरी रैंक ओबीसी का 890 था, जनरल अट्ठारह अठारह सौ के करीब था। और तब मुझे ये आशा था कि गोरखपुर यूनिवर्सिटी मुझे मिल जाएगी और कैंपस में मेरा हो जाएगा। तो काउंसलिंग के लिए हम काउंसलिंग करवा लिए। काउंसलिंग हमने कहा पहले देखते हैं क्या होता है। काउंसलिंग करवा लिए तो मुझे वो कॉलेज भी अलाट हो गया, वही गोरखपुर यूनिवर्सिटी ही अलाट हो गई मुझे। अब तीन हज़ार रुपये में बीएड हो जाता। तो हमने संपर्क किया, कुछ हमारे जो हमको पढ़ाए थे उन उन लोगों से संपर्क किया। जैसे एक सर थे हमारे श्री उत्तम चंद्र चौधरी, उनसे भी हमने कहा कि सर अगर ऐसा होता है तो क्या करें। तो उन्होंने कहा कि आ, तुम शिक्षा मित्र की नौकरी के लिए बीएड नहीं करोगे। मुझे भी लगा कि वास्तव में यह सही कह रहे हैं, अब मुझे इसको छोड़ देना चाहिए। तो मैंने बीएड में जब एडमिशन हुआ तो जुलाई 17 जुलाई या 16 जुलाई 2009 में मैंने उनको छोड़ दिया शिक्षा मित्र को। मैं गया ही नहीं विद्यालय पे। हमने कहा अब इसको किसी को करेंगे। तो बीएड हमारा चलने लगा। और दोस्तों आप लोग बता दूं तो 2004 वाला जो बीटीसी का फार्म जो श्री विष्णु कुमार श्रीवास्तव जी ने भरवा दिया था, तो उसको बाद में गवर्नमेंट ने चेंज कर दिया कि अब इसको परीक्षा नहीं मेरिट पे होगा। तो 2006 में एक काउंसलिंग हम लोग की हो गई थी, लेकिन पुनः वह प्रक्रिया कोर्ट में चली गई क्योंकि मेरिट पे था, परीक्षा पे था, मेरिट पे हुआ था, तो मेरिट पे काउंसलिंग बाद फिर उस पर रोक लग गया। तो बीएड हमारा कैंपस से हो गया बीएड। लेकिन दोस्तों एक बड़ी अच्छी खबर और आ गई दोस्तों कि बीटीसी का भी वो फाइनल हो गया कि चलिए अब ये मेरिट पे ही होगा। तो मेरा बीटीसी 2009 में बीटीसी में हो गया, 2008-9 बीएड और 2009 में बीटीसी में हो गया, जो जाकर के 2011 में पूरा हो गया था। दोस्तों अक्टूबर लगभग मान कर चलिए अगस्त 2011 में पूरा हुआ बीटीसी। तो बीटीसी में वही मेरिट पे ही जो 2004 वाला फार्म डाले थे उसी मेरिट से ही मेरा सिलेक्शन हो गया।
अब बीटीसी होने के बाद अब उसमें भी दो बैच बन गया था, क्योंकि हम लोग दूसरे, दूसरी काउंसलिंग में सम्मिलित हुए थे, पहले वाले में नहीं था नाम, दूसरे वाले में तो कुछ लेट हो गया था, तो जिसके चलते हम लोगों का सेकंड बैच बना दिया गया था। तो एक बैच तो हमारा जो जुलाई 2011 में सम्मिलित हो, मतलब क्लियर हो गया था, तो उसको पहली जुलाई 2011 को नियुक्त कर दिया गया था बिना टीईटी के। लेकिन आपको पता होगा 27 जुलाई 2011 को टीईटी यहाँ भी लागू हो गई। केंद्र में तो आ, पहले ही लागू हो गया था, लेकिन राज्य सरकार ने 27 जुलाई 2011 को यहाँ भी टीईटी लागू कर दिया। और हम लोगों का रिजल्ट अगस्त या सितंबर में निकला था, जिसके चलते हम लोग टीईटी के दायरे में आ गए। हम लोगों ने पहले कोई केस किया कि नहीं, हम लोग टीईटी नहीं देंगे, हम लोग का एक बैच बिना टीईटी के नियुक्त हुआ है, हम लोगों को टीईटी नहीं देना है। तो हम लोग भी वकील किए, अशोक खरे वकील, बड़े बड़े वकील किए, लेकिन हम लोग कोर्ट में केस हार गए। तो अंततोगत्वा टीईटी हम लोगों को देनी पड़ी। तो वही पहली टीईटी 2011 में हम लोग दिए थे। टीईटी 2011 में दोस्तों नंबर मेरा आया था 101 नंबर। अब उसी समय बहत्तर आठ सौ पच्चीस की वैकेंसी आई थी। तो यह था कि अब चाहे बीएड हो चाहे बीटीसी हो, इसी बहत्तर आठ सौ पच्चीस में अप्लाई करेंगे, बीटीसी वाल, वा, वालों को पूरा वेतन मिलेगा और जो बीएड वाले हैं उनको प्रशिक्षु का वेतन मिलेगा। छः महीने बाद जब उनकी ट्रेनिंग हो जाएगी तब उनको पूरा वेतन मिल, मिलने लगेगा। तो दोस्तों हम लोग उसमें अप्लाई किए। अब खुद आप सोचिए कि टीटी की मेरिट बहुत हाई गई थी, उसमें बहत्तर आठ सौ पच्चीस में हो नहीं पाता निश्चित तौर पे। ओबीसी कैटेगरी का 210 तक नहीं हुआ तो 201 पे कह, एक सौ दस पे नहीं हुआ तो 101 नंबर मेरा था, कहाँ हो पाता दोस्तों। तो यह हुआ कि हम लोग एक केस कर दिए थे कि हम लोगों का विज्ञापन अलग कर दिया जाए, क्योंकि हम लोग ट्रेंड हैं और बीएड वाले अभी अनट्रेंड हैं, तो अनट्रेंड का ट्रेंड के साथ एक विज्ञापन पे कैसे हो सकता है। और हमको पूरा वेतन मिलेगा, उनको प्रशिक्षु का वेतन बहत्तर सौ रुपये मिलेगा। एक विज्ञापन पे दो दो तरीके के लोगों का चयन कैसे होता हो, हो सकता है। तो बड़ी अच्छी बात थी कि हम लोग कोर्ट से जीत गए। और कोर्ट से जीत गए तो कोर्ट ने कहा कि इनका विज्ञापन अलग कर दिया जाए। दोस्तों तो खुशी की बात है कि विज्ञापन अलग हो गया और हम लोग अप्लाई कर दिए। तो उस समय नौ हज़ार आठ सौ सत्तर या नौ हज़ार नौ हज़ार आठ सौ सत्तर जगह निकली थी। और आपको बता दें कि केवल पाँच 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 या साढ़े पाँच हज़ार लोग टीटी पास थे, यानी मेरिट का कोई लफड़ा ही नहीं था। तो यही कहा जा सकता है संजोग बढ़िया था, भाग्य बढ़िया थी कि नौकरी मिल गया, नहीं तो क्या होता क्या नहीं होता वो तो बाद की बात है। तो दोस्तों हम लोग, हमारा भी चयन उसी बीटीसी के माध्यम से हो गया, फिर प्राइमरी टीचर बन गए। तो अब आर्थिक स्थिति भी अब थोड़ा थोड़ा सुधरने लगी, बढ़िया हो गया। और उसके बाद एक किस्मत ने हम लोगों का और भी अच्छा यह साथ दिया कि सवा तीन साल जैसे नौकरी हुई वैसे हम लोगों का प्रमोशन भी हो गया। अब प्रमोशन हो गया तो जूनियर में सहायक अध्यापक के पद पे चले गए। तो दोस्तों यही था सफ़र शिक्षा मित्र से लेकर के जूनियर हाई स्कूल के सहायक अध्यापक तक का। ठीक है दोस्तों, तो कुछ लोग जानना चाह रहे थे तो मैंने ज़रूरी समझा कि अगर आप हमारे बारे में इच्छुक हैं कि जानना चाह रहे हैं तो मुझे बताने में कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो जो बातें थी हमने आपको बता दिया। धन्यवाद।